तो आज का जो Lecture है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं बात करूंगा लुकअप के बारे में, ठीक है। इसको कैसे यूज़ करना होता है, जो राइट वे होता है यूज़ करने का, कैसे हमें मॉडल वगैरह क्रिएट करके यूज़ करना होगा प्रॉपर वे में, उसको मैं बताऊंगा। और बहुत से लोगों को इशू आता है कि लुकअप वर्क नहीं कर रहा है, मतलब जो उन्होंने रिलेशनशिप ऐड की हुई है लुकअप के द्वारा वो उसमें डेटा नहीं आ रहा है, ठीक है। दोनों का इशू जो है फिक्स हम यहाँ पर करेंगे। तो चलिए मैं स्टार्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले तो मैं इस क्वेश्चन की बात करूंगा जो फर्स्ट वाला है, how to use lookup, ठीक है। तो आप बहुत से लोग हैं कि उनका ये क्वेश्चन होगा, बहुत से लोग हैं कि इनका ये क्वेश्चन हो सकता है। तो पहले हम ये वाला फर्स्ट वाला देखते हैं, फिर हम सेकंड वाले पर बात करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सिनेरियो बता देता हूँ कि मेरा यहाँ पर सिनेरियो क्या बन रहा है कि मेरे को लुकअप यूज़ करने की नीड पड़ रही है, ठीक है। तो देखिए पहले सिनेरियो मेरा समझ लीजिए। यहाँ पर मैं अपने अगर डेटाबेस में जाता हूँ, एक तो है मेरी यूजर्स नाम की टेबल जिसमें आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर यूजर का डेटा डला हुआ है, name, email, mobile number, images, ठीक है। एक जो है यहाँ पर एक है मेरी प्रोडक्ट की जो टेबल, लाइक जैसे हम कलेक्शन बोलते हैं, ठीक है। तो प्रोडक्ट्स कलेक्शन है, एक मेरा यूजर्स कलेक्शन है। अब यूजर्स की जो आईडीज हैं वो यहाँ पर जो है प्रोडक्ट्स के यूजर आईडी में मैच कर रही है, ठीक है। लाइक मतलब यूजर क्या है, हर या मतलब यूजर अपने प्रोडक्ट्स क्रिएट कर सकता है, इन प्रोडक्ट्स कलेक्शन के अंदर उसकी स्टोर होगी डेटा, ठीक है, कि किस यूजर ने कौन सा प्रोडक्ट क्रिएट किया है। लाइक इस यूजर वाले आईडी ने इसने शूज क्रिएट किया हुआ है, मतलब शूज प्रोडक्ट जो कि हंड्रेड रुपीज का है, जिसकी इमेजेस हैं कुछ, एंड then उस प्रोडक्ट की जो है आईडी है, ठीक है। अब हमें यहाँ पर करना है क्या है, बेसिकली जब भी हम यहाँ से गेट करेंगे अपने प्रोडक्ट्स तो हमें यूजर का डेटा भी चाहिए होगा बेसिस ऑन यूजर आईडी, ठीक है। तो इसलिए हमें यहाँ पर लुकअप की यूज करने की नीड पड़ रही है कि जब भी मैं प्रोडक्ट्स का डेटा फैच करूँ तो मेरे को यूजर की आईडी भी, यूजर की आईडी के रिलेटेड जो डेटा है उसका यूजर का वो मेरे को गेट हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने देखी एक एपीआई ऑलरेडी क्रिएट करके रखी हुई है जो कि है एपीआई प्रोडक्ट्स, जो कि मैं आपको दिखाऊंगा अभी कोड। जैसे ही मैं इसे हिट करता हूँ ये मेरे को क्या करता है, मेरे को आईडी देता है, प्रोडक्ट आईडी, यूजर आईडी देता है और यहाँ पर नेम, प्राइस और इमेजेस दे देता है, ठीक है। हालांकि मेरे पास इतना ही डेटा है जो कि मेरा यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। पर यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि यूजर आईडी के बेस पर मेरे को यूजर का डेटा भी चाहिए, ठीक है। तो वो मैं कैसे गेट कर सकता हूँ, अभी यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर अभी आप देखोगे कि यहाँ पर यूजर आईडी जो है एज अ स्ट्रिंग मेरा स्टोर्ड है अपने डेटाबेस के अंदर, ठीक है। यहाँ पर बहुत से लोगों को कंफ्यूजन ये होता है कि आप इसे स्ट्रिंग में यहाँ पर यूज़ करें या आप किस तरीके से यूज़ करें, ठीक है। तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले तो मैं आपको बता देता हूँ लुकअप को यूज़ कैसे करना है, ठीक है। तो लुकअप को यूज़ करने के लिए लाइक मैं चाहता हूँ कि मेरा यूज़र का डेटा भी आए, तो लुकअप को कैसे यूज़ करूँगा, सिंपल मैं अपने चले जाता हूँ, मैं ज़्यादा टेंशन ना लीजिएगा आप, मैं दिखा देता हूँ कि मेरे को करना है क्या बेसिकली। सबसे पहले यहाँ पर ये मेरी एक एपीआई है जो कि मैंने क्रिएट करके रखी हुई है। बेसिकली जब भी मैं हिट करूंगा ये प्रोडक्ट मॉडल बना हुआ है जो कि फाइंड करेगा सारा का सारा डेटा एंड then यहाँ से जो है सारा का सारा डेटा निकाल के भी दे देगा। एक बार मैं क्या करता हूँ, अपना मॉडल भी जो है ओपन कर लेता हूँ साइड में, जिससे कि आपको कंफ्यूजन क्लियर हो जाए, ठीक है। ये है मेरी यूजर आईडी, यहाँ पर स्ट्रिंग में स्टोर हो रही है, फिर यहाँ पर नेम आता है, फिर आपका प्राइस आता है, फिर आपकी इमेजेस, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं लुकअप को यूज करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर लुकअप को कैसे यूज करूंगा, तो आपको यहाँ पर लिखना है प्रोडक्ट डॉट एग्रीगेट का हम यहाँ पर यूज करके चलेंगे, ठीक है। अब इसके अंदर हम यहाँ पर क्या करेंगे, लाइक हम यहाँ पर लुकअप का किस तरीके से यूज करेंगे, एज अ ऑब्जेक्ट हम इसमें क्या करेंगे, डॉलर लुकअप, ठीक है, इस तरीके से यूज करते हैं, ठीक है। एंड then यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट के अंदर हमें यहाँ पर बताना होगा कि कौन सी की है जो कि हमारी प्रोडक्ट टेबल के अंदर एग्जिस्ट करती है और वो किस किस रिलेशन में बनी हुई है, ठीक है। लाइक मैं प्रोडक्ट का डेटा फैच कर रहा हूँ, तो प्रोडक्ट के अंदर यहाँ पर देखोगे यूजर आईडी है, ठीक है। मैं इसके बेसिस पर लुकअप का यूज करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर जो फर्स्ट इसका जो की होता है वो आपको फ्रॉम पास करना होता है, फ्रॉम किस टेबल से, ठीक है, मतलब किस टेबल से आप डेटा निकालना चाहते हो। लाइक मैं यहाँ पर बताऊंगा कि यहाँ पर मेरा यूजर्स नाम का जो कलेक्शन है, मैं इससे अपना डेटा निकालना चाहता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप क्या करोगे, अपने कलेक्शन का नेम प्रोवाइड कर दो। लाइक जैसे मैंने यूजर्स प्रोवाइड कर दिया कि आप उससे डेटा लेना चाहते हो। एंड then यहाँ पर आता है आपका लोकल फील्ड। लोकल फील्ड में आपको बताना होता है कि अभी जो आपका करंट में जो मॉडल है जिससे आप यूज कर रहे हो, प्रोडक्ट मॉडल जो मैं यूज कर रहा हूँ, उसमें एज अ की कौन सी स्टोर्ड है। लाइक यहाँ पर देखोगे तो आपने यूजर आईडी, सॉरी यहाँ पर यूजर आईडी है, ये यूजर आईडी जो मेरी यूजर्स नाम के अंडरस्कोर आईडी से मैच करती है, ठीक है। तो इसके बेसिस पर हमें चेक लगाना है। हमने क्या किया, पहले तो फ्रॉम मतलब किस यूजर से हमें रिलेशनशिप लगानी है, ठीक है। यूजर्स नाम के जो कलेक्शन है वो हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया। लोकल फील्ड में हम प्रोवाइड करेंगे कि जो करंट में मॉडल है उसके अंदर लोकल फील्ड कौन सी है, वो है आपकी यूजर आईडी, ठीक है, जो कि मेरे प्रोडक्ट मॉडल के अंदर एग्जिस्ट करती है, ठीक है। एंड then यहाँ पर जो नेक्स्ट की, नेक्स्ट जो आपको की बतानी होती है वो बतानी होती है आपको फॉरेन, फॉरेन फील्ड, ठीक है। मतलब कि जो यूजर्स नाम का जो कलेक्शन है उसके अंदर ये यूजर आईडी किस की के अंदर डली हुई है, यहाँ पर मेरे को बताना होगा कि वो डली हुई है अंडरस्कोर आईडी के अंदर, ठीक है। जैसा कि आपको यहाँ पर मैं बता दूं, अगर ये वाली आईडी देखो, अगर मैं यहाँ पर आ, देखोगे तो ये आपको C seven eight C three D, C three D का यहाँ पर कोई यूजर्स एग्जिस्ट ही नहीं करता। चलो कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहाँ सॉरी सी थ्री डी नहीं, ये वाला ये है ना बेसिकली यहाँ पर वन सेवन सिक्स है, ठीक है।
वन सेवन सिक्स का ये एग्जिस्ट करता है, ठीक है। कंफ्यूजन हो गई थी, मैं इसको चेक कर रहा था पर मेरे को इससे चेक करना ना, ठीक है। तो वन से सेवन सिक्स नाम की जो यूजर आईडी है लास्ट में, वो यहाँ पर मेरा यूजर एग्जिस्ट करता है, ये वाला है, संदीप नेम का यूजर है जो कि ये आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब हमको करना क्या है, ये जब आपका प्रोडक्ट फाइंड मतलब जब गेट होगा तो इस यूजर की डिटेल निकल के आने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बताया कि ये अंडरस्कोर आईडी है, लाइक यहाँ पर अगर आप यूजर आईडी जो देख रहे हो ये वन सेवन सिक्स जो है, यहाँ पर ये इसकी अंडरस्कोर आईडी के अंदर ऑब्जेक्ट आईडी है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर चेक लगा दिया, ठीक है। एंड then यहाँ पर हम एज एलियास जिसे हम बोलते हैं कि आपको किस रूप में डेटा चाहिए, लाइक किस की के रूप में डेटा चाहिए, लाइक मैंने बोल दिया यूजर करके एक की आ जाए, जब भी मेरा डेटा गेट हो प्रोडक्ट्स का तो एक यूजर नाम की की आए हर एक प्रोडक्ट के अंदर, ठीक है। मतलब हर एक प्रोडक्ट के ऑब्जेक्ट के अंदर यूजर नाम की की आए, उसके अंदर हमारा यूजर का डेटा है, ठीक है। तो बस इतना काम कर देना है आपको, ये अब आपको कर देना है सेव सिंपल, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर अगर अभी रन करूंगा तो क्या मेरे को डेटा देखने को मिलेगा? तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस, ये यूजर नाम की जो है आपको की तो मिल रही है पर उसमें एक एरे मिल रहा है पर उसमें डेटा नहीं आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर देख पा रहे हो मेरे दोनों एरे जो हैं एम्प्टी हैं। अब ये क्यों एम्प्टी हैं? अब देखिए ये तो मैंने आपको पहला क्वेश्चन जो था वो मैंने क्लियर कर दिया, how to use lookup, ठीक है। लुकअप मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके से यूज करना होता है, एग्रीगेट का यूज करो, लुकअप आप इस तरीके से की पास करो एंड then यहाँ पर आप अपने कीज पास कर दो जो भी आपके from local field and foreign field है एंड एज जो आप एलियाज रखना चाहते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हो लुकअप का, ठीक है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है how to fix lookup not working issue, ठीक है। अब जैसा कि बहुत से लोग गलती कर देते हैं, तो यहाँ पर मैंने भी जो गलती करके और फिर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, मैंने गलती करके बता रहा हूँ, ठीक है, कि कैसे फिक्स करना है, ठीक है। तो दोनों हमने यहाँ पर केसेस देख रहे हैं, जिनको ये समझ में आ चुका है वो लीव कर सकते हैं इस लेक्चर को, बट जैसे ये समझना है कि how to fix lookup not working issue, ठीक है। तो इसको समझने के लिए देखिए यहाँ पर अभी आ, सेम कंडीशन बन चुकी है कि हमारा लुकअप वर्किंग नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये क्यों नहीं वर्किंग कर रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। क्या होता है कि यहाँ पर आपने जो है यूजर आईडी जो सेव किया हुआ है वो एज अ स्ट्रिंग सेव किया हुआ है, ठीक है। अगर मैं प्रोडक्ट मॉडल के अंदर जाता हूँ, प्रोडक्ट मॉडल के अंदर जाता हूँ तो यहाँ पर यूजर आईडी मैंने एज अ स्ट्रिंग सेव कराया हुआ है। यहाँ पर मेरे को जो है as a object ID save कराना था, ये मैंने ग-, मतलब गलती करके आपको बता रहा हूँ, ठीक है, कि आपने इस तरीके से गलती की होगी कि आप एज अ स्ट्रिंग उसे सेव करा रहे होंगे जिसके जिसके ऊपर आप लुकअप लगा रहे हो, ठीक है। जैसे कि लाइक मैं यहाँ पर जो है यूजर आईडी के ऊपर लुकअप लगा रहा हूँ, पर ये यहाँ पर जो है एज अ स्ट्रिंग स्टोर्ड है आपके डेटाबेस के अंदर, ठीक है। तो ऐसा नहीं चलेगा। लाइक अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मेरे यहाँ पर दो दो प्रोडक्ट्स हैं जिनकी यूज़र आईडी स्ट्रिंग में है, ठीक है। पर मैं क्या करता हूँ, एक न्यू प्रोडक्ट ऐड करूंगा जिसका यहाँ से अब सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करोगे, यहाँ पर आप इसको एज अ ऑब्जेक्ट आईडी के रूप में स्टोर कराना चाहोगे। यहाँ पर टाइप स्ट्रिंग नहीं रखना है अपने मॉडल के अंदर, ये मैं आपको पहले बता देता हूँ, वरना आपका ये इशू फिक्स नहीं होगा, लुकअप आपका वर्किंग नहीं करेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जो अभी आपने मोंगूज का वेरिएबल बनाया हो वो आप यहाँ पर रख लीजिएगा, ठीक है। मोंगूज डॉट स्कैमा करके आपको यहाँ पर यूज करना है एंड then object ID, ठीक है। यहाँ पर ये आपको क्या करना है, स्कैमा, ठीक है, schema dot object ID, sorry guys, object ID, ठीक है। इस तरीके से आपको यूज करना है, ठीक है। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, आपको इस तरीके से यूज करना है। मोंगूज का जो भी आपका वेरिएबल रहा हो वो यूज करना है and then schema object ID. आप यहाँ पर स्ट्रिंग मत स्टोर करिएगा, ठीक है। मैं भी आपको दिखाता हूँ कि क्या ये वर्किंग करेगा या नहीं, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, ये क्रिएट न्यू, ये मतलब मैंने प्रोडक्ट एपीआई बनाई रखी है, ठीक है। तो अब जैसे मैं क्या करता हूँ, इस प्रोडक्ट को जो है हिट करता हूँ, यहाँ पर ऐड करता हूँ, ठीक है। ऐड किया, यहाँ पर देखोगे मैं रिफ्रेश करता हूँ, अभी मेरे पास दो प्रोडक्ट्स थे, अभी मैं नीचे जाता हूँ तीसरे वाले पर, तो यहाँ पर देख सकते हो अब जो है user ID as a object ID के रूप में जो है सेव हो रही है। यही आपने गलती की हुई थी कि आप जो है यहाँ पर एज अ स्ट्रिंग स्टोर कर रहे थे, पर जब भी आप लुकअप यूज करो चाहे पॉपुलेट यूज करो, एज अ ऑब्जेक्ट आईडी जो है आप यहाँ पर स्टोर करोगे, ये हमेशा ध्यान रखना, ठीक है, वरना आपका लुकअप वर्क नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हो, अगर मैं इन दोनों प्रोडक्ट्स का ऊपर वाले जो दो प्रोडक्ट्स हैं जिनमें यूज़र आईडी स्ट्रिंग है उनका डेटा अगर मैं गेट करूंगा तो उनमें यूज़र का डेटा नहीं आएगा, पर जो तीसरा वाला है जो न्यू अभी मैंने क्रिएट किया है जिसमें as a object ID stored है आपके यूज़र आईडी, तो उसका डेटा मेरे को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर देखोगे ये यूज़र आईडी किस यूज़र की है, ठीक है, तो इसकी है निशांत शर्मा की, ठीक है। तो अभी हम चेक कर लेते हैं गेट प्रोडक्ट्स एपीआई में जा करके, गेट प्रोडक्ट्स एपीआई, ठीक है, गेट ऑल प्रोडक्ट्स है बेसिकली, ठीक है। तो यहाँ पर मैं हिट करता हूँ इसे, तो यहाँ पर देखोगे पहले वाले का नहीं आया यूज़र का डेटा, क्योंकि यहाँ पर एज अ स्ट्रिंग स्टोर था वो data, user ID sorry, and then यहाँ पर भी नहीं आया क्योंकि मेरे दोनों प्रोडक्ट्स में एज अ स्ट्रिंग सेव थी यूजर आईडी, ठीक है। बट यहाँ पर देख सकते हो थर्ड वाले में जिसमें मेरा यूजर आईडी जो as a object ID save थी उसका डेटा मेरे को मिल चुका है। यहाँ पर देख पा रहे हो कि अंडरस्कोर आईडी के रूप में यहाँ पर मेरे को यूजर आईडी मिला, निशांत शर्मा, एंड then जो भी उसका यूजर का डेटा था वो मेरे को मिल चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से लुकअप आपका वर्क करता है। I hope कि आपको समझ में आया होगा कि आपने कहाँ पर गलती की हुई कि लुक अगर लुकअप अगर आप यूज करते हो, अगर आपको फिर भी डेटा नहीं मिल रहा है तो आप एक बार अपने मॉडल के अंदर जाएं और उसका टाइप जो है ऑब्जेक्ट आईडी के रूप में सेव करें, वरना आपको प्रॉब्लम आएगी, लुकअप आपका वर्क नहीं करेगा, बहुत से लोगों का इसलिए वर्क नहीं करता है, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट Lecture में। तो आई होप आपको लुकअप के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी कि कैसे हमें यूज़ करना है और कैसे हमें इसकी इशू को फिक्स करना है अगर वर्क नहीं कर रहा है तो, ठीक है। ये ध्यान रखिए कि आप इनका यूज़ कर रहे हो सेम एज इज लाइक जो भी आपका कलेक्शन नेम है वो यूज़ कर रहे हो और जो लोकल फील्ड है वो आप बता रहे हो, और जो आपके जो आपके फॉरेनर कलेक्शन में है उसकी आप यहाँ पर फील्ड बता रहे हो, एंड देन आप एलियास में कुछ भी नेम दे सकते हो। सो थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट Lecture में।